हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Nokia c31 Android mobile phone में आप जो है lift to wake setting को आप डिसेबल कैसे कर सकते हैं, यानी ऑफ कैसे कर सकते हैं, ठीक है। और ये lift to wake setting जो है डिसेबल होने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करती है, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज में आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा ये डिस्प्ले का, डिस्प्ले पर सिलेक्ट करना है। अब आपको डिस्प्ले के इस पेज में नीचे आना है, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा ये lift to wake का। lift to wake इस ऑप्शन के ठीक सामने आपको ये बटन दिखाई देता है, इस बटन को सिलेक्ट करना है तो ये बटन आपका ब्लैक कलर में ऑफ हो जाता है, यानी कि आपकी lift to wake setting इस तरीके से डिसेबल हो जाती है, ठीक है। अब ये lift to wake setting disable होने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करेगी ये मैं आपको समझा देता हूँ, ठीक है। तो जब भी आपके मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन ऑफ होगी और आपका फ़ोन कहीं पर भी रखा हुआ होगा, ठीक है, अगर आप आप अपने फ़ोन को उठाएंगे ना तो आपके फ़ोन की स्क्रीन ऑटोमेटिक ऑन नहीं होगी, ठीक है। तो ये सेटिंग जो ना ऑफ करने से पहले आपके फ़ोन की स्क्रीन ऑटोमेटिक ऑन हो जाती थी जब भी आप फ़ोन को उठाते थे, लेकिन अब आपने lift to wake setting को ऑफ कर दिया है ना तो आपके फ़ोन की स्क्रीन ऑन नहीं होगी फ़ोन उठाने पे, ठीक है। आपको बटन कोई सा भी प्रेस करना पड़ेगा तब जाके ऑन होगी, ठीक है। ये सेटिंग जो है ना इस तरीके से काम करती है lift to wake setting disable होने के बाद आपके Nokia c31 Android mobile phone में, ठीक है। अब मैं आपको ये lift to wake setting को ढूंढने का एक शॉर्टकट तरीका बता देता हूँ आपके मोबाइल फ़ोन में, ठीक है। इसके लिए आपको करना क्या होगा, आपको अपने फ़ोन में ना सेटिंग पेज ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज को ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज में आपको है ना सबसे ऊपर ये ऑप्शन मिलेगा आपको सर्च सेटिंग का। सर्च सेटिंग पे आपको इसे सेलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है lift to wake, ठीक है। जो सेटिंग का नेम है ना वो आपको यहाँ पे टाइप करना है lift to wake इस तरीके से। तो आपको नीचे ये ऑप्शन शो हो जाएगा lift to wake, इसे आपको सिलेक्ट करना है, ठीक है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फ़ोन आपको डायरेक्टली इस सेटिंग में लेकर आ जाएगा और इस सेटिंग को हाईलाइट करेगा इस तरीके से। तो ये मैंने आपको एक शॉर्टकट तरीका भी बता दिया है इस सेटिंग को ढूंढने का आपके मोबाइल फ़ोन में।